हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का ashish singh lectures के इस लेटेस्ट वीडियो में। शुरू करते हैं।
My dear students, let us continue our journey. हमारी अभी जर्नी इसमें यात्रा चल रही है राष्ट्रवाद का उदय यूरोप में। आइए आगे चलते हैं। क्या सेना राष्ट्र की निर्माता हो सकती है? अभी भी आपने हमारे पड़ोसी राज्यों में देखा होगा, सुना होगा टेलीविज़न चैनल में। नहीं है तो मैं आपको ये आज होमवर्क देता हूँ, पता कीजिए क्या हुआ। ज़्यादा दूर नहीं है, बहुत ही हमारे निकट पड़ोसी हैं, ढूंढिए। जर्मनी क्या सेना राष्ट्र की निर्माता हो सकती है? सवाल है। 1848 के बाद यूरोप में <clears throat> राष्ट्रवाद का जनतंत्र, जनतंत्र को याद रखें, और क्रांति से अब अलगाव होने लगा। देखिए समय है बदलता है, उल्टा हो गया। यूरोप में राष्ट्रवाद का जनतंत्र और क्रांति से लोगों का अलगाव होने लग गया, डिसइंटरेस्टेड जैसे हो गए। अब राज्य की सत्ता को बढ़ाने के लिए यूरोप में राजनीतिक प्रभुत्व हासिल करने के लिए किसने, रूढ़िवादी विचारधारा के ज्ञानी लोगों ने राष्ट्रवादी भावनाओं का इस्तेमाल किया। <clears throat> अब ये सोचा जा रहा था कि क्या कि जर्मनी और इटली यूनिफाइड हो जाएं, एकीकृत हो जाएं। ये अभी क्या डिवाइडेड हैं, बंटे हुए हैं अलग-अलग राजाओं के राज में। जैसा उदाहरण मैं देना नहीं चाहता, फिर भी जैसे हमारा भारत देश अंग्रेज़ों के समय भी बंटा हुआ था, अलग-अलग हमारे कह लीजिए देश बने हुए थे, छोटे-छोटे, डिवाइडेड था, खंड-खंड में हम बटे हुए थे। वैसे ही जर्मनी और इटली भी बटे हुए थे। और ये अब इस समय क्या बन गए, एक होकर राष्ट्र राज्य बनेंगे। अब ये सबसे ज़्यादा फीलिंग्स, भावनाएं किसमें प्रबल होती हैं, मध्यम वर्गीय में। तो इन्होंने क्या किया, 1848 में जर्मन महासंघ के विभिन्न इलाकों को जोड़कर एक निर्वाचित संसद द्वारा शासित राष्ट्र राज्य बनाने की कोशिश की। कब की? जर्मन वालों ने 1848 में, 1848। लेकिन हुआ उल्टा, उदारवादी पहल को राजशाही और फौज की ताकत ने मिलकर दबा दिया, खत्म कर दिया। प्रशिया के बड़े-बड़े भूस्वामी यानी जंकर्स यानी जमीनों के मालिकों ने इसका समर्थन किया। उसके पश्चात क्या हुआ, प्रशिया ने राष्ट्रीय एकीकरण के आंदोलन का नेतृत्व संभाल लिया। यानी अब इस बात की फर्माबरदारी यानी लीडरशिप आ गई प्रशिया के हाथों में। प्रशिया एक कंट्री है, हिंदी में प्रशा कहते हैं, इंग्लिश में प्रशिया भी बोल सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं। <coughs> ऑटो वॉन बिस्मार्क का नाम याद रखिए। <coughs> कौन थे ये? वहां के प्रमुख मंत्री, जिन्होंने ये बात सोची। इन्होंने क्या किया? रशिया की सेना और नौकरशाही की मदद ली। अब समय तो लगता है, आपको मालूम है। सात वर्ष के दौरान इन्होंने क्या किया? ऑस्ट्रिया, डेनमार्क, फ्रांस से तीन युद्धों में प्रशिया की जीत हुई और एकीकरण की प्रक्रिया पूरी हो गई। आगे चलते हैं, जनवरी 1871 में वॉर्सो में एक समारोह हुआ। प्रशिया के राजा विलियम फर्स्ट, विलियम वन या प्रथम को जर्मनी का सम्राट घोषित कर दिया गया। किसके अंडर में? नाम याद रखना है, Otto von Bismarck. Otto von भी ना याद रहे, लेकिन बिस्मार्क आपको याद रखना है जर्मनी के परिप्रेक्ष्य में। सो प्लीज तारीखों का ध्यान रखिए। 1848 हमने यूज किया, हमने क्या क्या यूज किया है? जंकर्स, प्रशिया के बड़े जंकर्स यानी भूस्वामी, जो बड़े बड़े लैंड उनके कंट्रोल में थे। ओके, क्या हुआ 1871 में वॉर्सो में एक समारोह हुआ, उसमें क्या हुआ? विलियम फर्स्ट को या विलियम प्रथम को जर्मनी का सम्राट घोषित कर दिया गया। अब बहुत सर्दी थी, 18 जनवरी 1871 की बात है। जर्मन राज्यों के राजकुमार कौन-कौन, सेना के प्रतिनिधि और प्रमुख ऑटो वॉन बिस्मार्क समेत प्रशिया के महत्वपूर्ण मंत्रियों की एक बैठक कहाँ हुई? वॉर्सो के महल में। वह ठंडे शीश महल, हॉल ऑफ मिरर्स में रखी गई। अब क्या हुआ, सभा ने प्रशिया के, हिंदी में हम लोग इसको काइजर या केसर भी बोल सकते हैं, इंग्लिश में काइजर बोलते हैं, काइजर विलियम फर्स्ट या प्रथम के नेतृत्व में नए जर्मन साम्राज्य की घोषणा हो गई। कहाँ का? याद रखिए, नए जर्मन साम्राज्य की घोषणा हो गई। सर्दी से याद रखिए, 18 जनवरी 1871 पूरा नया जर्मन स्टेट बन गई, राज्य बन गया। आगे चलते हैं, जर्मनी में राष्ट्र निर्माण की प्रक्रिया ने प्रशिया राज्य की शक्ति के प्रभुत्व को दर्शाता था। अच्छा, नई राज्यों ने क्या किया? जर्मनी की मुद्रा यानी करेंसी, बैंकिंग, कानूनी तथा न्यायिक व्यवस्थाओं के आधुनिकीकरण पर काफी जोर दिया। और क्या हुआ, प्रशिया ने जब कदम उठाए थे क्या क्या, और उसकी कार्रवाइयां बाकी जर्मनी के लिए अक्सर एक मॉडल बना, क्योंकि एक जगह एक विचारधारा से हमें सफलता मिली। देखिए chapter के शुरू में हमने क्या देखा था, याद कीजिए, कोई पेंटिंग थी या नहीं थी? याद कीजिए, मैंने दो काम दिए हैं आज आपको। और उसकी कार्रवाइयाँ बाकी जर्मनी के लिए एक मॉडल बन गई कि एक व्यवस्था ऐसी है जिसको हम अपना लें। तो जर्मनी में भी राष्ट्र निर्माण की प्रक्रिया में क्या क्या अपनाया? प्रशिया राज्य की मुद्रा, बैंकिंग, कानूनी तथा न्यायिक व्यवस्थाएँ और आधुनिकीकरण यानी मॉडर्नाइजेशन पर जोर दिया गया। आगे चलिए, ये चित्र है, क्या बता रहा है? वॉर्सो के हॉल ऑफ मिरर्स में जर्मन साम्राज्य की घोषणा हुई है। ये आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं, कहाँ पर हुई है? Hall of mirrors. क्या हुआ? वॉर्सो। आजकल कहाँ है वॉर्सो? किसी की कैपिटल है वॉर्सो आजकल? पता कीजिए। तो मैंने तीन सवाल अब तक आपको दिए हैं। चलिए नाउ इटली की बात चलेगी। We talk of Italy. Italy भी ऐसा है, इंटरेस्टिंग टॉपिक है। ये भी एक दो तीन चार छोटे छोटे डिविजन्स में, खंडों में बटा हुआ है। ये इटली भी इस समय राजनीतिक विखंडन झेल रहा था। अच्छा, इसका भी, इसमें भी लंबा इतिहास है, बहुत समय तक, बहुत सालों तक बटे हुए रहे, डिवाइडेड हुआ। ये यहाँ कई डायनेस्टी यानी वंशानुगत राज्यों का तथा बहुराष्ट्रीय किसका था साम्राज्य? हैब्सबर्ग। कहाँ के थे? स्पेन वाले। बिखरा हुआ है पूरी इटली में, एक दो तीन चार जगह। 19वीं सदी के मध्य में इटली सात राज्यों में बटा हुआ था। कितने में? सात राज्यों में, जिसमें से केवल एक सार्डिनिया पीडमोंट इटालवी राजघराने यानी इटालवी जो राजाओं के कंट्रोल में था, नियंत्रण में था। बाकी सारा पूरा इटली आप देखेंगे कई कई डिविजन्स में बटा हुआ है, खंड खंड हो रखा था। उत्तरी भाग, अगर ऊपर का भाग देखें तो किसमें था? ऑस्ट्रेलियाई, ऑस्ट्राई सॉरी, हैब्सबर्गों के अधीन था। इटली का बीच का हिस्सा, मध्य इलाका कहाँ पे था? पोप का शासन था, जो ईसाई समुदाय के धार्मिक गुरु हैं उनके अंडर में था। पेपल कहते हैं इंग्लिश में, और हिंदी में पोप का राज्य था। दक्षिणी सदर्न पार्ट किसमें था? दक्षिणी क्षेत्र स्पेन के बूर्बोन राजाओं के अधीन थे। अब देखिए कितने हो गए ये हमको समझ में आए, सात राज्य तो ये हैं, और भी बहुत छोटे-छोटे होंगे, लेकिन मेन मेन हमको ये याद रखने क्या था, केवल दो आइलैंड, दो द्वीप, कौन से? सार्डिनिया, पीडमोंट, मेल मूल इटली के राजा के अंडर में थे, बाकी सब दूसरे कोई हैब्सबर्ग में, कोई किसी में, कोई किसी में बटा हुआ था, उनके नियंत्रण में नहीं थे। मतलब इटली भाषा ने भी साझे रूप हासिल नहीं किया था और अभी तक उसके विविध क्षेत्रीय स्थानीय रूप मौजूद थे। देखिए समझना पड़ेगा, इटली हमारे लिए एक लैंग्वेज है <coughs> लेकिन जैसा कि मानव की क्षमता है, हर 25-30 किलोमीटर पे आज भी बोलियां बदल जाती हैं। इटली में भी यही देखा जाता था, भारत में भी यही है। आप कहीं भी जाएंगे पूरे विश्व में आपको बोलियां चेंज होती मिलेंगी। तो हर जगह थोड़ा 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 फर्क यहाँ देखा जाता था भाषा बोली जाने वाली में। ये आप नक्शा देख सकते हैं, इसमें हमारे शायद फोर टू फाइव मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं मैप पे, लेकिन आप ये ज़रूर अपनी बुक को कंसल्ट ज़रूर करें कैसे कैसे हुआ, ये कौन-कौन से हमको ईयर दिए हैं। प्रशिया अठारह सौ छियासठ से पहले है जो ब्लू कलर में दिखा रही है हमारी बुक। येलो कलर रिप्रेजेंट कर रहा है हमारा ऑस्ट्रो प्रशिया युद्ध 1866 से पहले का। जर्मन महासंघ से बेदखल ऑस्ट्रियाई भूभाग, याद होगा हमने बात की है अठारह सौ सड़सठ की। जर्मन महासंघ की स्थापना हेतु प्रशिया में शामिल हुआ अठारह सौ सड़सठ में, ये वाला हिस्सा जो ग्रीन है। तो ऐसे आप पूरा इसको एक बार बहुत अच्छी तरह से बैठकर स्टडी करें और को रिलेट करें, हमारे उत्तर देते वक्त आपको ये बहुत अच्छी तरह याद आ जाएगा। राइनलैंड की बात होगी अभी, वेस्टफेलिया, ब्रैंडनबर्ग, पोमेरेनिया, ये सब नाम है, पूर्वी प्रशिया, साइलेशिया, ओके। अब चलते हैं 1830 के दशक के बाद क्या हुआ। 1830 की बात चल रही है। देखिए गिसिप गिसिप नाम दो बार आएगा। हिंदी में हम इसको बोल रहे हैं जित्से पे, इंग्लिश में वैसे बोलेंगे प्रोनाउंसिएशन गिसिप मैजिनी। याद रखने में आपको सहूलियत होनी चाहिए। इसने क्या किया, 1830 के दशक में गिसिप मैजिनी ने एकीकृत इतालवी गणराज्य के लिए एक सुविचारित कार्यक्रम प्रस्तुत करने की कोशिश की थी। किसने की? इटली को एक करने की कोशिश, याद कीजिए मैजिनी। मैजिनी लिखिए, लेकिन आप लिखेंगे मैक्सिनी, बोला जाएगा मैजिनी। इन्होंने अपने उद्देश्य को प्रसार के लिए क्या बनाई, याद आया आपको? <coughs> कुछ गुप्त सोसाइटियां, गुप्त ऐसा कुछ बात चली थी। क्या बनाया? यंग इटली नामक एक गुप्त संगठन भी बनाया। ये अंदर अंदर काम करते थे ताकि कौन कौन उसमें क्रांतिकारी लोग, उस विचारधारा के लोग शामिल हैं, किसी को मालूम ना हो। ये काम अंदर अंदर चलता था। तो किसने बनाई इस तरह की संस्था? गिसिप मैजिनी ने। 1831 और 1848 कितने साल का समय है? क्रांतिकारी विद्रोह की असफलता से युद्ध के जरिए इटालवी राज्यों को जोड़ने की जिम्मेदारी किसको दी गई? सार्डिनिया पीडमोंट के शासक विक्टर इमैनुअल सेकंड को।
विचार किसका है? मैजिनी का। जिम्मेवारी सार्डिनिया पीडमोंट के मूल इटली राजघराने के शासक या किंग विक्टर इमैनुअल सेकंड, ये जरूर याद रखें आप। अब क्या हुआ, इस देश के शासक अभिजात्य वर्ग की नजरों में एकीकृत इटली उनके लिए आर्थिक विकास और क्या करेगी, राजनीतिक प्रभुत्व। उनके क्या दो कंसर्न हैं, दो ऑब्जेक्ट हैं। पहला विकास हो जाएगा, डेवलपमेंट हर तरह से, चाहे वो खेतीबाड़ी है, चाहे औद्योगिकरण है, चाहे मशीनीकरण है, जो भी है। राजनीतिक प्रभुत्व, पूरी इटली कंट्री, पूरा इटली देश मेरे हाथों में आ जाएगा। ये उन्होंने समझ में आ गई कि ये संभावनाएं खुल जाएंगी। देखिए, मंत्रियों का प्रमुख थे कबूर, केवर इंग्लिश में बोलते हैं, काबूर हिंदी में, एक ही बात है, जिसने इटली के प्रदेशों को एकीकृत करने वाले आंदोलन का नेतृत्व किया। अब जो इटली का एकीकरण होगा, हम पढ़ रहे हैं, वो किसके नियंत्रण, किसके कंट्रोल में होगा? केवर के। ना तो ये क्रांतिकारी थे, ना ही जनतंत्र में विश्वास रखने वाले थे। ये इनकी फीचर्स याद करिए। अब इस अभिजात्य वर्ग में, पैसे वालों के वर्ग में कौन-कौन लोग थे? अमीर थे, शिक्षित वर्ग था, तरह वह इतालवी भाषा से कहीं बेहतर फ्रेंच बोलता था। ये भी दूसरी बात है कि खुद की लैंग्वेज तो इतनी अच्छी नहीं आती, लेकिन दूसरे देश की लैंग्वेज यानी फ्रेंच भाषा बहुत अच्छी बोलते थे। अब फ्रांस से सार्डिनिया पीडमोंट की एक चतुर कूटनीतिक संधि, तो ये इन्होंने क्या किया, ये किस कैटेगरी के हैं? डिप्लोमेटिक हैं, बहुत अच्छे राजनीतिज्ञ हैं, कूटनीति कहते हैं इसको। बड़े-बड़े आजकल भी नेता लोग अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जब बैठकर बात करते हैं तो वो डिप्लोमेसी कहलाती है, डिप्लोमेटिक। आपने भी देखा होगा कई बार टेलीविज़न में हमको बताया जाता है <laughs> इन दो देशों के प्रधानमंत्री की मीटिंग हुई। ऐसे ही ये चतुर डिप्लोमेट थे, कूटनीतिक, जिसके पीछे कवूर का हाथ था। इन्होंने क्या किया, सार्डिनिया पीडमोंट 1859 में ऑस्ट्रेलिया बलों को हरा पाने में कामयाबी हो गई है। कैवूर के नियंत्रण में उतना काम हो गया। आगे देखिए, नियमित सैनिकों के अलावा गिसिप गैरीबॉल्डी, अब देखिए मैंने कहा था आपको गिसिप गिसिप नाम दो बार आएगा, इसलिए गैरीबॉल्डी गिसिप उधर भी है इधर भी है, तो जरा ध्यान से आप काम में लें। गैरीबॉल्डी के नेतृत्व में भारी संख्या में सशस्त्र स्वयंसेवकों ने इस युद्ध में हिस्सा लिया। अब हुआ ये 1860 में दक्षिण इटली और दो सिसिली यानी साउथ ऑफ इटली और सिसिली में एंटर कर गए और स्पेन के शासकों को हटाने के लिए स्थानीय किसानों का समर्थन पाने में सफल हो गए। एक बात ये हो गई।
अठारह की अगर बात करें, इमैनुअल सेकंड, इमैनुअल द्वितीय कहेंगे, इनको क्या किया, यूनिफाइड इटली या एकीकृत इटली का राजा घोषित कर दिया गया। आगे चलते हैं। यहाँ एक समस्या थी कि अधिकतर अभी भी इटली के निवासी निरक्षर थे, बहुत दिक्कत आती है। और अभी भी क्या था, उदारवादी और राष्ट्रवादी विचारधारा से इनको कनेक्शन नहीं था, कोई इनकी समझ में ये बातें नहीं आ रही थी कि ये इतने युद्ध, इतने झगड़े, इतनी क्रांतियां क्यों हुई हैं। अब ये अनभिज्ञ कह लो, अनजान भी थे, ऐसे थे। अब दक्षिण इटली में जिन आम किसानों ने गैरीबॉल्डी को समर्थन दिया था, उन्होंने इटालिया के बारे में कभी सुना ही नहीं था और वे मानते थे कि ला टालिया विक्टर इमैनुअल की पहली पत्नी थी। देखिए ये पॉइंट ऐसा है, ये बिंदु पे ध्यान दीजिए, ये बिंदु इतिहास राजनीति नहीं भाषा से जुड़ा हुआ है, समझने की चेष्टा कीजिए। क्या कहा गया, अधिकांश निवासी जिनमें निरक्षरता की दर काफी ऊंची थी, तो जिस राजा के वो लोग कंट्रोल में आते थे उस राज्य की भाषा, रहना, खाना पीना, शादी ब्याह की रस्में अपना लेते हैं और मेन जो उनका देश है इटली, उससे कटे हुए हैं, अनजान हैं उनके रीति रिवाजों से, भाषा से। मूल बात है हमारी यहाँ भाषा। अब जिन किसानों ने गैरीबाल्डी को समर्थन दिया था उन्होंने इटालिया के बारे में, इटली देश के बारे में नहीं सुना। कोई है हमारे यहाँ जिसने भारतवर्ष के बारे में नहीं सुना, इंडिया एज अ कंट्री के बारे में नहीं सुना? कोई है हमें ऐसा? इसका मतलब सबने सुना है। इसका मतलब यहाँ इन लोगों को नॉलेज नहीं थी कि इटली नाम का भी कोई एक देश है हमारे यहाँ और हम उसके निवासी हैं, मूल निवासी तो इटली के हैं, लेकिन उनको पता नहीं। अब यहाँ बोला जाता था और वो मानते थे कि ला टालिया किसको कहते हैं ये लोग, कि विक्टर इमैनुअल की कोई बीवी होगी, वो बुलाते रहते हैं ला टालिया ला टालिया ऐसे करके। तो ये गलत फहमी के शिकार थे। हमें बस ये जानकारी यहाँ पर चाहिए। ब्रिटेन की अजीब दास्तान। राष्ट्र राज्य का मॉडल कुछ इतिहासकारों ने कहा है कि आदर्श ग्रेट ब्रिटेन है, जो हम आज ये पढ़ाई कर रहे हैं, इसका मूल आदर्श ग्रेट ब्रिटेन माना और समझा जाता है। देखिए ब्रिटेन में क्या हुआ, राष्ट्र राज्य का निर्माण अचानक कोई कोई उथल पुथल या क्रांति यहाँ हुई नहीं, कुछ भी नहीं हुआ, फिर ये कैसे हुआ? ये एक बहुत लंबा प्रोसेस हुआ, लंबी चलने वाली प्रक्रिया कहा जाता है।
इस बात को बहुत ध्यान से पढ़ना है। 18वीं सदी के पहले ब्रिटेन कोई राष्ट्र नहीं था। जैसा अभी आप कहते हैं, क्या कहते हैं, यूनाइटेड किंगडम ऑफ इंग्लैंड, ऐसा कुछ भी नहीं था। कब नहीं था? 18वीं सदी के पहले। फिर कब बना वो देखते हैं। जितने भी आप ये नक्शे में देखते हैं द्वीप समूह, कई द्वीप हैं, एक दो तीन मुझे ध्यान आते हैं। इनमें कौन-कौन रह रहे थे? प्योर अंग्रेज, Welsh W L S H, Scot यानी स्कॉटलैंड हो गया, आयरलैंड हो गया, की मुख्य पहचान एथनिक थी, क्योंकि एथनिक का मतलब हम कर चुके हैं पहले, उस पर समय नहीं लगाएंगे। कौन-कौन शामिल थे? एक दो तीन चार, तो लगभग चार द्वीप हैं। कौन सा? इंग्लैंड जो अभी हम समझते हैं जिसको, वेल्श, स्कॉटलैंड, आयरलैंड, जिसकी राजधानी आयरलैंड की अभी कौन सी है? डबलिन। की मुख्य पहचान एथनिसिटी थी। इन सभी जातीय समूहों की अपनी क्या थी? सांस्कृतिक और राजनीतिक परंपराएं थी। यानी शादी की रस्मों से हम ध्यान कर सकते हैं, डांस, खाना पीना, कपड़े पहनने का स्टाइल, ठीक है। तो ये सारी बातें बहुत महत्वपूर्ण है। लेकिन जैसे जैसे आंग्ल राष्ट्र की धन दौलत, अहमियत और सत्ता में वृद्धि हुई तो क्या हुआ? वह द्वीप समूह के अन्य राष्ट्रों पर अपना प्रभुत्व बढ़ाने में सफल हुआ। धीरे धीरे धन दौलत बढ़ गई, अहमियत यानी इंपॉर्टेंस इनकी बढ़ गई पूरे विश्व में। धीरे धीरे सत्ता में वृद्धि हुई और द्वीप समूह के अन्य राष्ट्रों पर अपना प्रभुत्व, अपना जोर जमाने में सफल होते गए। और ये हमने देखा कि ये स्लो चला है। क्या हुआ? एक लंबे टकराव और संघर्ष के बाद इंग्लैंड की संसद ने कब? 1688 में राजतंत्र से ताकत छीन ली थी। यानी क्या हुआ, हम बिल्कुल प्लेन शब्दों में समझने की कोशिश करें, राजा से शक्तियां छीन ली गई। कौन से सन में? 1688 ताकत छीन ली गई। अब इस संसद के माध्यम से एक राष्ट्र राज्य का निर्माण हुआ और इसके सेंटर में कौन है? सबसे इंपॉर्टेंट मेन इंग्लैंड है। अच्छा, आगे अब इंग्लैंड और स्कॉटलैंड के बीच एक एक्ट ऑफ यूनियन कब हुआ? 1707 में। अब इसको क्या कहने लग गए? United Kingdom of Great Britain. जो मैं अंडरलाइन कर रहा हूं आपके लिए, ये हमारे, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जब आप आंसर दें इन प्रश्नों से संबंधित तो इनको जरूर यूज करें। इससे क्या हुआ? इंग्लैंड व्यवहार में स्कॉटलैंड पर अपना प्रभुत्व जमा पाया। मैं यहाँ व्यक्तिगत रूप से बोलूंगा, मैं अब कह सकता हूँ, आप समझ सकते हैं मेरी बात को कि हम माने कि स्कॉटलैंड के नागरिक भोले भाले थे। इसके बाद क्या हुआ? ब्रितानी संसद में आंग्ल सदस्यों का दबदबा रहा। प्राकृतिक सी बात है, नेचुरल बात है। स्कॉटलैंड को जिन्होंने अपने अंदर समा लिया तो दबदबा <laughs> प्रभुत्व उन्हीं का बनेगा भाई, है ना। अब क्या हुआ, एक ब्रितानी पहचान के विकास का अर्थ यह हुआ कि स्कॉटलैंड की खास संस्कृति और राजनीतिक संस्थानों को क्या किया, प्लानिंग करके दबाया गया। धीरे धीरे शने शने उनको खत्म करने की प्लानिंग कर ली गई। क्या करो, पहले उनकी संस्कृति पर वार करो, खत्म करो, और उनकी राजनीतिक जो संस्थाएँ हैं धीरे धीरे प्लान बना के उनको काटो, खत्म कर दो। तो ये वापस से हमने देखा कूटनीति है। <coughs> चलिए, स्कॉटिश हाईलैंड्स के निवासी जिन कैथोलिक कुलों ने जब भी अपनी आज़ादी को व्यक्त करने का प्रयास किया, उन्हें क्या किया, जबरदस्त दमन का सामना करना पड़ा। जो भी बोला उसे वहीं के वहीं खत्म कर दिया जाए, कैसी मतलब कुछ भी कर दिया जाए, खत्म करो। कोई ऊंची आवाज में मेन लैंड इंग्लैंड से आंख से आंख नहीं मिला सकता। ये इस समय हाल इंग्लैंड ने कर दिए थे। गेलिक भाषा बोलने पर क्या किया गया, मना कर दिया गया। और आपके अपने जो ड्रेस पहनने का कल्चर है, राष्ट्रीय पोशाक, अब से आप वो नहीं पहनेंगे। कौन लोग? जो स्कॉटलैंड के मूल निवासी हैं। क्या बोलेंगे? Only English. English ही राजकीय कार्य में आएगी, कोर्ट कचहरी में काम आएगी, लेन देन में काम आएगी। और क्या होगा, कपड़े भी आप इंग्लिश यानी इंग्लैंड में जो पहने जाते हैं, अप्रूव्ड हैं, महिलाएं भी, पुरुष भी, बच्चे भी, सबको वो पहनने पड़ेंगे। उनमें से बहुत सारे लोगों को अपना वतन छोड़ने पर, मतलब खुद स्कॉटलैंड के हम रहने वाले हैं मान लीजिए, और हमें ही कहा जा रहा है कि तुम यहाँ से निकल जाओ, या तो छोड़ के चले जाओ, या हमारा कहना मान लो, जैसा हम कह रहे हैं वैसे ही तुम्हारे शादी ब्याह की रस्में होंगी। मैं दोबारा बोलता हूँ, जीने मरने के सारे काम वैसे होंगे, वही खाना पीना होगा, कपड़े वैसे ही पहनोगे, तुम्हारी राष्ट्रीय पोशाक बंद। तो ये चर्चा का विषय हमारा इस पैराग्राफ में रहा। थोड़ा देर से आया लेकिन फिर भी बहुत अच्छा है ये। एथनिक एक साझा नस्ली, जनजातीय या सांस्कृतिक उद्गम, जिसको हम समझें कि जिसमें हम अपनी पहचान मानते हैं। ये इटली का नक्शा आपकी किताब से लिया है। एकीकरण से पूर्व इटली के राज्य कैसे थे, थोड़ा सा रिवाइज कर लीजिए।
ये जो मेन आप देख रहे हैं दो द्वीप, सिर्फ़ यहाँ, सिर्फ़ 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 यहाँ पर मूल इटली के राजा का राज था। बाकी कितने हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात। सात जगह आप मान लीजिए कि दूसरे कहीं किसी का, कहीं किसी का आपने देखा है, राज था। इसको एक छोटा सा नक्शा भी बनाइए और याद कीजिए, एकीकरण से पूर्व इटली के राज इस तरह से अठारह सौ अट्ठावन में बिखरे हुए थे। केवल ये हिस्सा और ये हिस्सा मूल इटली के राजा के नियंत्रण में था, यहीं पे और उनका शासन चलता था, बाकी जगह दूसरों का चलता था। यहाँ तक कि यहाँ तक ये इटली के निवासी हैं मूल, फिर भी इनको इटली भाषा ही नहीं आती थी। इनको यही पता नहीं था हमारे देश का नाम क्या है। ला इटालिया ला इटालिया बोलते थे तो वो सोचते थे कि उस राजा की पत्नी का नाम है। तो इससे बड़ी तो व्यंग का विषय इतिहास में क्या होगा। यानी भाषा हमने देखा बहुत बड़ा रोल निभाती है। अब आयरलैंड आपने सुना होगा, ये कैसा था? कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट धार्मिक गुटों में गहराई में बटा हुआ था। देखिए हमारे क्रिश्चियन भाई के भी दो मत हैं, एक कहते हैं प्रोटेस्टेंट, एक कैथोलिक है, दोनों ही क्रिश्चियन, लेकिन ये अलग-अलग इनकी मान्यताएँ हैं, इस पे बटे हुए हैं, तो इनमें बहुत गहराई थी। अब अंग्रेजों ने क्या किया, अंग्रेजों ने आयरलैंड में प्रोटेस्टेंट धर्म मानने वालों को बहुसंख्यक कैथोलिक देश पर प्रभुत्व बढ़ाने में सहायता की। यहाँ पे होने को सब क्रिश्चियन है, लेकिन अपना वजूद, अपनी इंपॉर्टेंस, अपनी प्रेजेंस बनाने क्या किया, बहुसंख्या में कौन है? कैथोलिक। उनको कह दिया तुम प्रोटेस्टेंट के ऊपर हावी हो जाओ, उनके ऊपर अपना प्रभुत्व बढ़ाओ, दबदबा। ब्रितानी प्रभाव के विरुद्ध हुए कैथोलिक विद्रोह को निर्ममता से कुचल दिया गया। अगर कोई कुछ बोला भी तो उसको कुचल देंगे। कौन? कैथोलिकों ने कोई विद्रोह किया, कोई ऊँची आवाज लगाई, बस उसको वहीं के वहीं खत्म करो। वुल्फ टोन और उसकी यूनाइटेड आयरिशमैन 1798 की अगुवाई में हुए असफल विद्रोह के बाद कब? 1801 में आयरलैंड को बलपूर्वक यूनाइटेड किंगडम ऑफ इंग्लैंड में शामिल कर लिया गया। कब की बात है? 1801 की। <laughs> हम देखिए एक नए ब्रितानी राष्ट्र का निर्माण किया गया और इसके ऊपर कौन पावर में था? इंग्लिश संस्कृति, इंग्लिश कल्चर, आंग्ल संस्कृति <laughs> का प्रचार प्रसार बहुत बढ़ा दिया गया। तो लोगों पे एक मनोवैज्ञानिक प्रभाव पड़ता है, आप जानते हैं। नए ब्रिटेन के प्रत्येक चिन्ह, यानी कि एक तो झंडा यूनियन जैक कहते हैं, राष्ट्रीय गान कौन सा गाते थे? God save our noble king को खूब बढ़ावा दिया गया और पुराने राष्ट्र के इस संघ में मातहत सहयोगी के रूप में ही रह पाए। देखिए ब्रिटेन ने क्या किया, आयरलैंड, स्कॉटलैंड, वेल्श को अपने में मिला लिया, उनके ऊपर अपना प्रभुत्व जमा लिया, उनमें भेद कर दिए, दो पैदा कर दिए, कैथोलिक प्रोटेस्टेंट। क्या देखा, प्रोटेस्टेंट ज़्यादा थे, कैथोलिक कम थे, आपस में ही मतभेद पैदा कर दिए कि तुम इनके ऊपर प्रभुत्व जमा लो। इस तरह से कूटनीति से एक ब्रितानी राष्ट्र बना डाला। और क्या किया, अपना झंडा, अपनी संस्कृति, उसका प्रचार प्रसार कर दिया और सब जगह कह दिया कि ये वाली प्रार्थना गाई जाएगी, कौन सी, God save our noble king. और पुराने राष्ट्र इस संघ में केवल एक हेल्पर की हैसियत से रह गए, सबऑर्डिनेट बन गए, अंडर में आ गए। चलिए राष्ट्र की दृश्य कल्पना कि कैसा लगता होगा राष्ट्र, कैसे देखने में लगता होगा, ये अब चर्चा का विषय है हमारा। होता क्या है, किसी शासक को एक चित्र या मूर्ति के रूप में अभिव्यक्त करना आसान है। किसी हीरो हीरोइन को अगर अपन देखें तो हमारे लिए समझना समझाना इजी हो जाता है। <clears throat> लेकिन आप देखेंगे कि एक चित्र या मूर्ति के रूप में कैसे अभिव्यक्त करें, एक राष्ट्र को कैसा चेहरा दे सकते हैं। अब हुआ ये 18वीं और 19वीं सदी में किसने, कलाकारों ने राष्ट्र का मानवीकरण करके, यानी ऐसा बना दिया कि राष्ट्र क्या है कि कोई मानव है, या तो महिला है या पुरुष है, इस प्रकार के ऐसा बनाया गया, मानवीकरण कर दिया। इस प्रश्न को सॉल्व कर दिया, हल हो गया ये। अब क्या करें, यानी उन्होंने क्या किया, एक देश को कुछ यूँ ऐसा बना दिया कि जैसे कोई व्यक्ति हो, परसोनिफाई कर दिया कि ये कौन है, कि ये भाई फॉर एग्जाम्पल ये इंग्लैंड है, फॉर एग्जाम्पल ये अमेरिका है, ऐसा बना दिया। उस समय राष्ट्रों को नारी भेष में प्रस्तुत किया जाता था। <clears throat> कैसे कर दिया कलाकारों ने, नारी के भेष में राष्ट्र को प्रस्तुत कर दिया, राष्ट्र को व्यक्ति का जामा पहना दिया, ऐसा लगे कि कोई महिला हमारा राष्ट्र व्यक्त कर रही है, अभिव्यक्ति बना दी। जिस नारी को रूप को चुना गया वह असल जीवन में कोई खास महिला नहीं थी, यानी उनकी अगर देखा जाए ऐसी फीलिंग, ऐसी भावना व्यक्त कर दी कलाकार लोग हैं कि वो महिला अपने सामान्य जनजीवन में विशेष नहीं है, विशिष्ट नहीं है, बिल्कुल हमारे आप जैसे ही वो लोग हैं।
यह तो राष्ट्र को अमूर्त विचार को ठोस रूप प्रदान करने का प्रयास था, यानी कि नारी की छवि राष्ट्र का रूपक बन गई। ये जरूर याद रखें, यानी कि नारी की छवि राष्ट्र का रूपक बन गई। इंग्लिश में अपन कहते हैं एलेगरी, रूपक बन गई। जैसे कि यहाँ देख सकते हैं, जर्मेनिया किसने बनाया, ये चित्रकार फिलिप हैं, 1848 में बनी, सूती झंडे पर बनाया और सेंट पॉल की चर्च से इसको लटकाया गया और जहां मार्च 1848 में फ्रैंकफर्ट की संसद बुलाई गई, यानी ये झंडे पर बनाई गई। इस तरह की महिला अति साधारण है, देख लीजिए, और <clears throat> नाम रख दिया जर्मेनिया के, ऐसा लगता होगा हमारा देश। हमने देखा कि कई लोग निरक्षर थे तो उनको भी समझने में सारी बात सरल आ जाए। कलाकार लोग हैं, इन्होंने इमेजिन किया, भावना व्यक्त हो गई। कलाकारों ने स्वतंत्रता, न्याय और गणतंत्र जैसे विचारों को व्यक्त करने के लिए नारी रूपक में भी, नारी रूपक को इस्तेमाल किया, फ्रांसीसी क्रांति में भी, आपको याद है। ओके, अब इन आदर्शों को विशेष वस्तुओं, विशेष वस्तुओं या चिन्हों के माध्यम से, प्रतीकों के माध्यम से भी बतलाया गया, व्यक्त किया। अब उस समय क्या था, स्वतंत्रता का प्रतीक क्या बन गया, लाल टोपी, यह टूटी हुई जंजीर, क्या हम आजाद हो गए। और इंसाफ यानी जस्टिस को कैसा दिखाया गया कि एक ऐसी महिला के प्रतीक रूप में जिसकी आंखों पर पट्टी बंधी हुई है और वो एक हाथों में तराजू लिए हुए। तो अब आज भी हम समझ जाते हैं कि आंखों पर पट्टी बंधी हुई है, हाथ में तराजू है, तो ये न्याय की देवी है, ऐसा हम लोग भी मान लेते हैं कि वो न्याय की देवी होंगी। ऐसा हमारा इमेजिनेशन है, ऐसी हमारी भावना कलाकारों ने बना दी, बना दी और व्यक्त कर दी। देन <clears throat> इसी प्रकार के कई नारी रूपक का आविष्कार कलाकारों ने 19वीं सदी में भी किया। फ्रांस में उसे लोकप्रिय ईसाई नाम मेरियाना दिया गया, जिससे कि जनराष्ट्र के विचार को आउटलाइन बनाई गई, रेखांकित किया गया। तो ये सारे चिन्ह काम आते थे, स्वतंत्रता गणतंत्र के थे। कौन-कौन से हैं याद रखने हमें। पहला नंबर लाल टोपी, तिरंगा, कलगियां, मेरियान की प्रतिमाएं सार्वजनिक जो है रास्तों पर लगाई गई चौक में, ताकि जनता को ये भावना बलवती हो जाए कि राष्ट्रीय प्रतीक हैं ये हमारे, और ये आते जाते उसे देखें और एडजस्टमेंट तादात्म्य में स्थापित हो जाए।
मरियान की छवि सिक्कों और डाक टिकटों सबसे कॉमन बात है, इन पे भी बनाई गई। इसी तरह से जर्मेनिया जर्मन राष्ट्र का रूपक बन गई। याद रखिए जर्मेनिया कहाँ का रूपक बनी? जर्मनी का। चाक्षुष अभिव्यक्तियों में जर्मनिया बलूत वृक्ष के पत्तों का मुकुट पहनती है, <coughs> क्योंकि यहाँ पर यह वीरता का प्रतीक माना जाता है। रूपक को हम समझ लेते हैं एक बार, कई बार हमारे ये वन मार्क टू मार्क में आ जाते हैं कि जब किसी अमूर्त विचार, जैसे आपको क्या दिखाना है, लालच, ईर्ष्या, फ्रीडम, स्वतंत्रता, मुक्ति, आज़ादी को किसी व्यक्ति या किसी चीज़ के जरिए अगर आप शो करना चाहते हैं, क्या करेंगे? एक रूप आत्मक कहानी के दो अर्थ होते हैं, एक शाब्दिक और एक प्रतीकात्मक। जैसे प्रतीक इन्होंने बना दिया, आंखों पर पट्टी बांधे, सफेद वस्त्रों में तराजू लिए एक महिला है, तो हम समझ जाते हैं सभी जने कि वो कानून की देवी हैं। कुछ और देखिए, जैसे टूटी बेड़ियों का मतलब हो गया कि आज़ादी मिल गई हमें। बाज और छाप कवच है तो जर्मन साम्राज्य का प्रतीक शक्ति है कि हम पावरफुल में हैं। बलूत पत्तियों का अगर मुकुट है तो बहादुरी का प्रतीक होगा। तलवार है कि हाँ लड़ने के लिए आ जाइए, अब मुकाबले की तैयारी है। जैतून की डाली है तो अब हम शांति सद्भाव चाहते हैं, शांति की इच्छा है। 1848 में उदारवादी राष्ट्रियों का झंडा, जिसे जर्मन राज्यों के ड्यूक्स ने प्रतिबंधित घोषित कर दिया था, कौन क्या कलर थे उसके? काला कलर, लाल कलर और सुनहरा तिरंगा। और ये हम सब जानते हैं, उगते सूर्य की किरणों का मतलब है एक नया ईरा शुरू हो रहा है, नया युग शुरू हो रहा है। तो इस तरह से ये, ये रूपक लिए गए, ये प्रतीक लिए गए। रूपक के रूप में नारी का प्रयोग किया गया, कलाकारों ने किया। देख लीजिए, जैसे जर्मेनिया गार्डिंग द राइन, यानी हाथ में तलवार है, गौर से याद रखिए, राइन नदी पीछे बह रही है, बिल्कुल है। कब बना? 1860 में। किसने बनाया? लॉरेंस क्लाउसिन को ये चित्र बनाने का काम सौंपा गया। जर्मेनिया की तलवार पर खुदा हुआ है, जर्मन तलवार, इस पे कहीं लिखा हुआ है, हमें दिखाई नहीं दे रहा अच्छी तरह। जर्मन और राइन की रक्षा करती है, यानी कौन? ये जर्मेनिया है, महिला का नाम साधारण है, विशिष्ट नहीं है। यहाँ कुछ लिखा हुआ है जो हम समझ नहीं पा रहे हैं अभी। जर्मन तलवार ये हमको बताया गया है, जर्मन राइन की रक्षा करती है। तो देखिए ये सारे रूपक, नारी का रूप याद रखिए। जैसे अब मैं आपको और याद दिलाने की कोशिश करूंगा, हमने इमेजिन किया, माना भारत माता, वैसे ही इन्होंने भी जर्मेनिया मान लिया। तो ये और मैंने आपके लिए सरल बना दिया।
Please use all these things, जो जो हमने अंडरलाइन किए हैं उन चीज़ों को अपने आंसर में ज़रूर यूज़ कीजिए। एक बार बुक, एक बार दो बार जब भी आप बुक पढ़ें बहुत गहराई से पढ़िए, जो जो यहाँ चर्चा हुई है उसको काम में लीजिए। And with this I wish you a good luck with this video. अगले वीडियो में थोड़ा सा पार्ट और है वो हम कवर करेंगे। Good luck once again to you for your exams. Thank you.